हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने ही चैनल Invest For Wealth में। दोस्तों आज की वीडियो में जो हम डिस्कशन करने वाले हैं वो करने वाले एक ऐसे स्टॉक पे जो आने वाले समय में बहुत ही बढ़िया रिटर्न आपको निकाल के दे सकता है। मतलब क्या है, मतलब इस वीडियो का साफ है कि आपको बढ़िया कमाई के मौके हम ढूंढ के देने वाले हैं आज। तो जैसे कि सबको पता है कि एक फरवरी को बजट अनाउंस हुआ और बजट अनाउंस में जो सबसे बड़ा चर्चा रहा वो रहा बैड बैंक का। बैड बैंक की वजह से निफ्टी हमें भागती हुई, बैंक निफ्टी हमें भागती हुई नजर आई और ये जो बैड बैंक का सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट यानी सबसे ज़्यादा प्रॉफिट किस बैंक को आने वाला है, आज उसी बैंक के बारे में हम यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं। जी बिल्कुल, वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक हमारे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, तभी तो आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल पाएंगे, ठीक है ना। अच्छा, अगर आप चाहते हो कि मैं आपको अपने ग्रुप में ऐड करूं और आप हमारे साथ जुड़ के बढ़िया पैसे कमाओ, काम करो इंट्राडे में या फिर कैरी में, ऐसे स्टॉक्स पिक करके आपको दूं जो आपके पोर्टफोलियो को हरा भरा कर दे, तो करना क्या है, देखिए डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा Demat अकाउंट ओपनिंग का, एंजल ब्रोकिंग का और Upstox का। आप हमारे साथ Demat अकाउंट ओपन कीजिए, Upstox में आप अकाउंट ओपन कीजिए, बिल्कुल free of cost account open होगा भैया Upstox में, कोई चार्जेस नहीं है, ब्रोकरेज बिल्कुल फ्री है और बढ़िया पैसा कमाओगे हमारे पेड ग्रुप में ज्वाइन होके, जिसका चार्ज आठ हज़ार रुपये पर मंथ का होता है। मैसेजेस आपको भेजते हैं हम, वो ग्रुप आपको बिल्कुल फ्री में मैं ज्वाइन करवाऊंगा। अगर आज का देखोगे तो बहुत मोटा पैसा आज भी हमने बनाया है। यहाँ पे M, M, M S T C में बाइंग बनवाया था, दो सौ बावन रुपये से दो सौ छियासठ रुपये पे गया। और अगर आप देखोगे तो और भी हमने निफ्टी की कॉल दी थी यहाँ पर, और निफ्टी की कॉल अगर आप देखोगे तो आप यहाँ पर देख पा रहे हो चौदह आठ सौ की निफ्टी बीस रुपये पे हमने कॉल बाय करवाई थी और वो अस्सी रुपये क्या एक सौ रुपये को भी तोड़कर ऊपर भाग गया था, पैसों को पाँच गुना कर दिया था। तो ऐसे कॉल्स चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जाके ज्वाइन कीजिए हमारा Telegram चैनल। और साथ ही साथ जो आपने अगर Demat अकाउंट ओपन करवाना है तो Demat अकाउंट ओपन करवा लीजिए। चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। आगे बढ़ाने से पहले आप शेयर का नाम देख लीजिए, क्योंकि <laughs> बहुत ही ज़्यादा लोग सोच रहे होंगे कि कौन सा शेयर है और बहुत सारे लोगों को पता लग भी गया होगा कि किस शेयर की हम बात करने वाले हैं। जी हाँ बिल्कुल, यहाँ पे हम बात करने वाले हैं एक ऐसे पीएसयू, अ, सेक्टर के बैंक की जिसका बोलबाला बहुत ही ज़्यादा है। देखिए यहाँ पर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की मैं बात कर रहा हूँ, लगातार तीन दिनों से बढ़िया तेजी दो सौ इक्यासी रुपये से तीन सौ पचपन रुपये तक भागता हुआ हमें नज़र आ गया है।
अगर मैं इसको मंथली चार्ट में कन्वर्ट करूँ और समझने की कोशिश करूँ तो देखिए एक ऐसा रेंज, एक ऐसा लेवल आने वाला है ऊपर तीन सौ तिहत्तर रुपये से, जो कि एक बहुत बड़ा रेजिस्टेंस है और जहाँ से शेयर रिवर्स होने के हिम्मत भी रखता है। लेकिन अगर यहाँ से भी रिवर्स होता है तो आपको बढ़िया पैटर्न पे मिल जाएगा। तो हम ये डिस्कस करेंगे कि बाइंग कहाँ करना है, किस लेवल से करना है और लंबे समय का टारगेट क्या होगा। आप देख पा रहे हो यहाँ पे शेयर बड़ी बार स्प्लिट भी हुआ है और यहाँ पे रेंज जो है स्प्लिट का आप देख पा रहे हो यहाँ टेन इज टू वन के रेशो में यहाँ पे स्प्लिट हुआ है। तो अब ये देखते हैं भैया हम कि इसका फंडामेंटल क्या कहता है और कितने दिनों तक बाय कर सकते हैं, कितना पैसा इससे हम बना सकते हैं। कंपनी का फेस वैल्यू एक रुपये ही है। मार्केट कैप अगर हम देखेंगे तो तीन लाख करोड़ के अराउंड का हमें मार्केट कैप नजर आता है। करंट प्राइस तीन सौ पचपन रुपये, यहाँ अपडेटेड प्राइस नहीं है। और स्टॉक का पी देखेंगे तो तेरह साढ़े तेरह का नजर आ रहा है। बुक वैल्यू भैया अट्रैक्टिव है दो सौ इक्यासी रुपये। प्रमोटर्स की होल्डिंग सत्तावन परसेंट की है और कंपनी पे कर्जा है, बिल्कुल कर्जा है, इसलिए इसको उठा रहे। कर्जा नहीं होता तो शायद उठाते ही नहीं। बैंक बैंक का इसको बेनिफिट तभी मिलेगा जब कंपनी पे, जब बैंक पर कर्जा होगा। बैंक पर कर्जा है तभी बैड बैंक का बेनिफिट मिलेगा। ये जो कर्जा है ये सारा का सारा कर्जा उठा लेगी बैड बैंक, और बैड बैंक जैसे ही कर्जा उठाएगी ये शेयर, ये कंपनी रॉकेट बनेगा, रॉकेट, ठीक है ना। तो चलिए बातचीत को अपने आगे बढ़ाते हैं, थोड़ा सा नीचे चलेंगे और समझने की कोशिश करेंगे। देखिए अपने 50 डेज और 200 डेज डीएमए के ऊपर ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है और उस अपने बुक वैल्यू के आसपास हमें शेयर देखने को मिलता है। अगर पीएसयू बैंक में इसका पीयर कंपैरिजन देखें तो सबसे नंबर वन पे यही स्टॉक हमें नजर आ रहा है। क्वार्टरली रिजल्ट्स की अगर आप बात करोगे तो देखिए इसमें आ, इनकम इसकी बढ़ी है, सेल्स बढ़ी है, प्रॉफिट भी बढ़ाया हुआ है इसने। सितंबर का इसका पाँच हज़ार दो सौ छियालीस करोड़ का प्रॉफिट हमें नजर आया था। अगर आप बैलेंस शीट पे नज़र मारते हो तो कंपनी के पास रिजर्व भैया ढाई लाख करोड़ का सामने हमें नज़र आ रहा है, जो कि एक अच्छा नंबर निकल कर आता है। शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर बात करेंगे तो सत्तावन परसेंट प्रमोटर होल्ड कर रहे हैं, दस परसेंट एफ आई होल्ड कर रहे हैं, डी आई पच्चीस परसेंट होल्ड कर रहे हैं, गवर्नमेंट जीरो पॉइंट ट्वेंटी, पब्लिक के पास क्या है, कुछ भी नहीं, पब्लिक निकल ही रही है ऊपर वाले रेटों पे। जब ना शेयर बढ़ता है, भागता है तो पब्लिक निकल ही जाती है। देखते हैं कि पब्लिक मोटा पैसा कमा ही नहीं पाती है। यहाँ सितंबर 2020 में अगर देखेंगे तो 9% पब्लिक के पास था, यहाँ पे सिर्फ 7% ही रह गया दिसंबर में। तो भैया यहाँ पे क्या है कि पब्लिक बिल्कुल बहुत कम है और यहाँ पे टाइम है अक्वायर करने का। हम लोगों को हम लोगों को थोड़ा बहुत शेयर रखना चाहिए, पब्लिक के पास भी होने चाहिए ऐसे बैंक्स के शेयर। बढ़िया है, दिग्गज है, अपने पीएसयू में दिग्गज कहलाता है state bank of India. Chart पे दोबारा बात करेंगे, मंथली चार्ट आप सबके सामने लगा हुआ है। तो देखिए यहाँ पे परचेज आपको कहाँ पे किस किस रेंज में करना है, फिर से हम वन डे के चार्ट पे आएंगे।
तो भैया यहाँ पे तीन दिन हमें बढ़िया तेजी देखने को मिल गई है। ऊपर थोड़ा सा रेजिस्टेंस फेस कर सकता है तो वहाँ से थोड़ा सा करेक्शन में हम बाय करेंगे, यानी 330, 40, 330, 320 के रेंज में भी अगर मिलेगा ना उठा लेंगे। अगर अभी भी उठाना चाहते हो तो सदा बाहर शेयर है, कोई दिक्कत नहीं देने वाला। नीचे आएगा फिर एक्युमुलेट कर लेंगे। बढ़िया शेयर है, बढ़िया कंपनी है। और अगर इसकी मैं थोड़ा सा और एक बार यहाँ पर आऊँ और ऊपर आऊँ तो देखिए यहाँ पर नहीं, ठीक है, डिविडेंड यील्ड यहाँ पे नहीं नज़र आ रहा है। मैं ये दिखाना चाह रहा था कि देखिए डिविडेंड यील्ड क्या है इसका, तो यहाँ पे नहीं नज़र आ रहा है डिविडेंड, लेकिन कंपनी बेस्ट है, आपके पैसों को सेव करेगी और रिटर्न बढ़िया शानदार देगी। अगर टिकर टेप की वेबसाइट की हम बात करेंगे तो 500 तक के टारगेट्स यहाँ पे हमें नज़र आ रहे हैं, यानी नीचे जाने को बहुत कम है, ऊपर बहुत बढ़िया लेवल नज़र आ रहा है। तो अगर बैड बैंक का फ़ायदा उठाने चाहते हो तो भैया शानदार पिक रहेगा हमारे हिसाब से S B I. S B I में आप बाइंग बनाइए, मुझे बहुत बढ़िया लग रहा है ये। Thank you so much guys, thanks for watching this video. अगर आप हमारे ग्रुप में ज्वाइन होना चाहते हो, हमारे साथ मिलके काम करना चाहते हो, तो बताया आपको नीचे अप स्टॉक ब्रोकिंग का लिंक है, वहाँ से Demat अकाउंट ओपन करवा लीजिए। Thank you guys, thanks for watching this video.